हेलो फ्रेंद्स नमस्कार मैं डॉक्टर कविता शर्मा आज परामानन दायुर्विदा की तरफ से मैं डिसकस करने जा रहे हूं एक कॉवन समस्या बार बार थोड़ा थोड़ा करके रुक रुक करके पिशाब आना यानि पेशेंट जो है या जो व्यक्ती है जो पीडित व्यक्ती है उसको बार बार टेंडेंसी रहती है कि यूरीन की आरज रहती है बार बार उसको पिशाब जाने की इच्छा रहती है और रुप रुप के, थोड़ा थोड़ा करके या कई बरी जादा मात्रा में भी उसको पिशाब आता है तो हम झानेगे किन कारणों से होता है, क्या क्या जाच करवा सकते हैं और आयुरवेद में इसके द्वारा कैसे हम इस समस्या से निजाद पा सकते हैं तो सबसे पहले कारण मैं बताऊंगी जो सबसे कॉमन कारण है वो है UTI यानि यूरिनरी ट्रेक्ट जो पूरा मूतरवेस इंस्थान है उसका किसी संक्रमन से ग्रसित होना किसी इंफेक्शन से ग्रसित होना UTI और ये UTI एक्चुली जो यूरिनरी ट्रेक्ट का इंफेक्शन है वो ऐसा नहीं होता कि आपने अंटिबाटिक का कोर्स किया और आपको ठीक हो गया ये रिकरेंट UTI की मैं बात कर दी हूँ जिसमें बार-बार urinary tract का infection होता है In spite of being की patient पूरा antibiotic course ले लेता है फिर भी उसको ये problem रहती है दूसरा कारण urinary calculus मूत्रवे संस्थान में कहीं भी अगर पथरी है उसकी वज़े से भी बार-बार रुक-रुक कर पिशाब आ सकता है तीसरा कारण है urethral structure यानि जो urethra है उसमें जो है किसी भी प्रकार की रिकावट या संकोच या अवरोध हुत्पन हो जाना अन्यकारण neurogenic bladder neurogenic bladder यानि जब हमारा जो bladder है या पिशाब की थहली है वो किसी nerveine factor के द्वारा sensitize हो जाता है nerves जो है वो sensitize हो जाती है और बार बार patient को बिना किसी कारण के पिशाब की बार बार अर्ज रहती है प्रमहे अगर किसी को है जैसा कि आयरवेद में कहा गया है मुहर मुहर मूत्र प्रवरत्ती जो है वो प्रमहे का कारण होती है यानि मदू मेहे में भी जैसे बार-बार पेशेंट को जो है रोगी को बार-बार पिशाब आता है पर वो amount उसका जो amount है वो अच्छा खासा amount होता है ऐसा नहीं कि थोड़ा-थोड़ा पिशाब आता है और physiological अगर मैं बात करूँ तो pregnancy में स्तिरियों को बार-बार पिशाब आने की प्रवरती रहती है बट वो physiological है वो normal है उसमें हम कुछ नहीं कर सकते और last कारण है BPH BPH जो की वृद वृद अवस्था में जो prostate है जो गदूद हमारी गदूद एक गरंती होती है पुर्षों में पाई जाती है वो enlarge हो जाती है उसका size बढ़ जाता है जिसके कारण bladder पर pressure पढ़ने के कारण जो patient जब पिशाब करता है तो एक बार में पूरा पिशाब नहीं निकल पाता है और जो पिशाब रह जाता है उसके कारण कुछ देर बाद व्यक्ति को पुनह यूरीन की आरज होती है misturation की आरज होती है और वो बार-बार पिशाब के लिए जाता है तो ये कारण मेंने कुल होते हैं जाच आपको कैसा पता लगेगा कि क्या कारण हो सकता है, तो उसके लिए आप urine, routine microscopy, ultrasound scan करा सकते हैं, के यूबी रिजिन का, सिस्टोग्राफी होती है, सिस्टोग्राफी होती है, रिट्रोगेट, पाइलोग्राफी होती है, अगर किसी patient को जो मैंने ये लक्षन बताये हैं, ह तो आप पहले हमें call कीजे, हमें संपर कीजे, फिर हमारे चिकित्सक आपको बताएंगे कि आपके लिए कौन सी जाच उपियुक्त है, तो उसके बाद आपकी रिपोर्ट आएगी, आप हमें वो scan करके या उसका photo click करके हमें बेज सकते हैं, अब है इस समस्या से हम निजात क कैसे पा सकते हैं आयुरवेद के द्वारा, आयुरवेद में मूत्रव है, संसान गत रोगों के लिए बहुत ही उत्तम ओशत, बहुत ही उत्तम थरपीज हैं, क्योंकि पेशेंट एंटिबाइटिक का कोर्स करने के बावजूद भी इस प्रॉब्लम से निजात नहीं पाता ह तो आयुरवेद में बहुत अच्छे संभावना हैं, तो सबसे पहले मैं बात करना चाओंगी उत्तरवस्ती जो की पुरुषों में हम देते हैं मूत्रमार के द्वारा, इसके द्वारा जो है वो BPH की प्रॉब्लम जो मैंने बताया, या स्ट्रिक्चर की प्रॉब्लम, नि यूट्यूब चैनल पे, इसलिए उत्तरवस्ती के डिटेल में नहीं जाओंगी, इसके बाद में जाओंगी आउशद पे, अगर किसी को यूटी आई है तो आयुरवेद में बहुत अच्छी आउशद जैसे त्रिन पंच मूल कशाय हो गया, श्वेत परपटी, अच्छार परपटी हो गई, वरुन आदी कशायम हो गया, त्रिवंग भस्म हो गया, स्वर्ण माक्षिक हो गया, स्वटिका, टंकन, ये अन्य आउशद हैं जो की यूटी आई में बहुत अच्छा काम करती हैं, कैलकुलस में पाशान भेत आदी चून है, पुनरनवा है, गौक्शु पर उत्तरवस्ती का प्रयोग किया जाता है, specifically उत्तरवस्ती is indicated for urethral structure, जिसमें हम different आउशद, छार तेल, कशाय, ये सब यूज करके वहाँ पर structure को हम break करते हैं, उसको ठीक करते हैं, नियूरोजनिक ब्लाइडर के लिए हमें कुछ nerves को boost and up करने के लिए आउशद देनी इसमें की स्वाण्ड एवं अन्य धातों की भसमें, पिष्टी, इत्यादी होती हैं, जो की मूत्रव है जो नाडी हैं, उनको मजबूती या उनको strength देती हैं, जिससे नियूरोजनिक ब्लाइडर की condition दीरे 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 इंप्रूव होती हैं, बीपी एच की प्रॉबलम में इसमें भी बहुत सारी ओशद हैं, जैसे की वरुनादी कशायम, चंदर प्रभावटी, कांशनार गुगलू, और जो भसमें हैं, धातों की भसमें हैं, और स्वन्ड युक्त जो ओशद हैं, वो भी इसमें काम करती हैं, डिपेंड करता है, जो मैंने ओशद बताईं आपको ये बताने का मकसद ये नहीं कि आप खुद करीद के का हैं, ये सारी ओशद हैं, according to दी व्याधी दी जाती है, according to प्रकृती, क्योंकि आयरवेद एक personalized science है, यानि व्यक्ती की प्रकृती के according काम करती है, जैनि अगर सुपोस किसी की पथरी पाशान भेदादी चून से निकल रही है तो जरूरी नहीं है कि दूसरे व्यक्ति की पथरी भी पाशान भेदादी चूल से निकले जस्ट आपको नाम इसलिए बताया कि यू गेट टू नो कि हाँ आयरुवेद में भी ओशद हैं आयरुवेद में भी थेरिपीज हैं या आयरुवेद में भी ऐसे उपाएं हैं जिसके द्वारा आप अपने मूत्र की जो समस्या है बार-बार पिशावाना उससे आप निजात पा सकते हैं किसके लिए कौनसी ओशद सूट करेगी या एक ओशद से मैं ठीक हो जाओंगा क्योंकि हमाँ पास कॉल आते हैं कि मुझे ये फलाम विमारी है क्या मैं ये ओशद सेवन कर लूँ या डारेक्ली पेशन्ट और करके मंगा लेते हैं ऐसा नहीं है क्योंकि एक ओशद काम नही आधी दूर होती है तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि आप नाम सुनकर खुद खरीद कर ना खाएं पहले हमसे बात करें अपना रिपोर्ट हमें सेंड करें अपनी पूरी हिस्ट्री हमें बताएं उसके अकॉर्डिंग हमारे डॉक्टर आपको प्रिस्क्रिप्शन भेज अगने प्रिस्टेश